तो दोस्तों आज हम आपको प्रिंटेड कपड़ा और प्लेन कपड़े की मदद से बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बनाकर दिखाने वाले हैं, जिसके लिए हमने यहाँ पर अपनी कुछ लेस ली हुई है और ये प्लेन कपड़ा जो लिया है वो हर तरफ से 20 बाई 20 इंच का लिया है। तो इस पर हम पहले मार्किंग करेंगे। तो मार्किंग हम जो शुरू करेंगे वो इस कोने से करेंगे और ये हमारी देखिए स्केल यहाँ पर 1.5 इंच चौड़ी है, आपको भी इसी प्रकार से ले लेनी होगी। अब यहाँ पर हम सबसे पहले कॉर्नर पर मिलाकर अपनी स्केल को रखेंगे और रखने के बाद में इस तरीके से यहाँ पर हम अपनी मार्किंग शुरू करेंगे। ये देखिए, अब इस मार्किंग से आगे की तरफ हम अपने फिट्टे को इस तरीके से रखेंगे। ये देखिए, फिर इसके आगे हम रखेंगे और मार्किंग करेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारी जो मार्किंग है वो कुछ इस प्रकार से हो रही है और इसी प्रकार से हम आगे तक अपनी मार्किंग को कंप्लीट करेंगे। दोस्तों अगर आपको इसी तरह के और भी डिज़ाइन चाहिए तो हमारी Website पर विजिट जरूर करें, जिसका नाम है www.roopfashionpoint.com, जहां पर आपको बहुत ही अच्छे अच्छे ब्लाउज़ के डिज़ाइंस, कुर्ती के डिज़ाइंस और आप अपनी फेवरेट एक्टर्स के आउटफिट्स के बारे में भी जान सकते हैं, मतलब कि उन्होंने कौन सी ड्रेस कौन से फंक्शन पर पहनी हुई है। अगर आप इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट रखते हैं तो हमारी Website पर विजिट ज़रूर करें, जहां पर आपको सारे डिज़ाइंस एक साथ देखने को मिलेंगे और कुछ अलग तरह के डिज़ाइंस भी देखने को मिलेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने अपनी एक साइड से मार्किंग जो है वो कंप्लीट कर ली है। इसके बाद दोस्तों हम अपनी दूसरी वाली साइड से मार्किंग कंप्लीट करेंगे। आप चाहें तो इस कोने से भी कर सकते हैं और इससे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी हम अपने स्केल को इस कोने से बिल्कुल मिलाकर रखेंगे और इस तरीके से मार्किंग करेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारी जो मार्किंग है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो गई है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपने जो ये निशान लगाए हैं ऐसे ऐसे, आपको इस तरीके से इनको फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद में आपको प्रेस से क्रीज बना लेनी है। तो ये देखिए हमारी एक प्लेट पे क्रीज बन गई है। इसी प्रकार से दोस्तों हम अपनी सारी मार्किंग पे प्लेट्स बना लेंगे। दोस्तों इसमें आपको खास चीज़ ये है कि मार्किंग का खास ध्यान रखना है, क्योंकि आपकी जो प्लेट्स है वो मार्किंग से अलग ना टूटे, बस इसी चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है। तो दोस्तों जिस तरह से हम अपनी इधर की साइड की प्लेट तोड़ रहे हैं, इसी तरह से सेम हम इधर वाली भी सीधी सीधी प्लेट्स को तोड़ लेंगे प्रेस की मदद से। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने अपने पूरे पैटर्न पर इस तरीके से प्लेटें तोड़ ली हैं और इसके बाद दोस्तों हम अपने पैटर्न को इस तरीके से उल्टा करेंगे और उल्टा करने के बाद में जो ये हमारे निशान देख रहे हैं इन पे हमने अपनी प्रेस से क्रीज बनाई हुई है। तो इसे हम इस तरीके से पलटेंगे और पलटने के बाद में एक बारीक सिलाई इस तरीके से लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, आपको इतनी चौड़ी इसमें सिलाई लगानी है।
इसके बाद दोस्तों हम फिर इसे इस तरीके से पलटेंगे और इसी तरीके से सिलाई लगाएंगे। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से हमारी यहाँ पर पिनटेक्स बन के आ रही हैं और इसी तरीके से दोस्तों हम बारी बारी पूरी लाइनें बना लेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारी एक तरफ की लाइनें जो है वो कुछ इस प्रकार से बन गई हैं। इसके बाद दोस्तों आपको फिर से इस पैटर्न को उल्टा करना है और उल्टा करने के बाद में अब बाकी रहती है ऐसी ऐसी लाइनें। तो ऐसी ऐसी लाइनों को भी आपको इस तरीके से फोल्ड करना है यहाँ से और यही सेम इसी तरीके से सिलाई लगा देनी है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारी जो टोटल लाइनें हैं वो बनकर तैयार हो गई हैं। और अब हम अपने पैटर्न को इस तरीके से बीच में से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद में दोस्तों यहाँ से जो बंद वाली साइड है 7 इंच पर निशान लगाएंगे हम। और इस पैटर्न की जो हम लंबाई रखेंगे तैयार वो रखेंगे 14 इंच। यहाँ पर हम सीधा सीधा 14 इंच पे कट करेंगे। ये देखिए 14 इंच पे निशान लगाने के बाद में यहाँ से हम यहाँ तक एक शेप देंगे जो कि बी शेप होगी। अब इस सेम निशान पे हम यहाँ पर कटिंग कर देंगे और कटिंग करने के बाद में देखिए हमारे पैटर्न का जो लुक है वो किस प्रकार से आ गया है, ये देखिए। और अब हम अपना नेक कट करेंगे बुकरम पर। तो जिसके लिए हमने अपनी बुकरम की जो चौड़ाई ली है वो ली है 12 इंच और लंबाई ली है 6 इंच और बीच में से फोल्ड कर लिया है। हमारे नेक की जो ब्रॉडनेस है वो है 9 इंच, तो 9 इंच का हाफ करके 4.5 पर निशान लगा लेंगे। और लंबाई हम रखेंगे यहाँ पर 4.5 मतलब कि 4.5। और यहाँ से अपनी एक बोर्ड नेक शेप दे देंगे। और शेप देने के बाद में दोस्तों इसके अंदर की तरफ, मतलब अंदर की तरफ हम आधा इंच पे एक निशान और लगाएंगे इस तरीके से देखिए। और लगाने के बाद में बाहर वाले निशान पे, ये जो हमारा बाहर वाला निशान है, इस निशान पे 1 इंच पे इस तरीके से मार्क हम लगाएंगे, एक एक इंच पे ऊपर तक। ये हमने एक एक इंच के मार्क लगा दिए हैं और ऊपर की तरफ जो मार्जिन बच रहा है वो आपका कंधी में दबने के लिए मार्जिन बच रहा है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ से इस निशान तक एक शेप देंगे इस तरीके से कंगूरे वाली। इस तरीके से हम अपने पूरे निशानों पर इस शेप बना देंगे।
और इसके बाद दोस्तों हम इसकी कटिंग करेंगे सेम मार्किंग पर। और इसके बाद दोस्तों हमारा जो ये बाहर वाला गोलाई वाला निशान लगा है, इस निशान से बाहर की तरफ हम आधा इंच पे मार्क और लगाकर इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों हमारा जो नेक है वो कुछ इस तरीके से कट के आ गया है। और इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने अपने पैटर्न को उल्टा करके बिछाया हुआ है। फिर हम अपने नेक को इस तरीके से बीच सेंटर में, ये देख रहे हैं आप लाइन बनी हुई है, इस सेंटर में हम अपने नेक को बिल्कुल सही से मिलाकर रखेंगे, ये देखिए। और रखने के बाद दोस्तों हम इसके ऊपर एक पेपर फ्यूजिंग चिपका देंगे इस तरीके से, देखिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने अपनी पेपर फ्यूजिंग को और नेक को एक साथ चिपका लिया है। और देखिए नेक की जो शेप कटी है वो सेम आपको पेपर फ्यूजिंग के अंदर से नज़र आएगी। इसके बाद दोस्तों हम अपने पैटर्न को सीधा कर लेंगे। और सीधा करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, लेनी है अपनी ये वाली लेस मोती वाली, और इसको इस तरीके से अपने पैटर्न के ऊपर यहाँ पर सेट करना है। और इसको लगाने के लिए दोस्तों आपको अपनी मशीन में सिंगल बूट भी लगाना होगा। तो अब हम यहाँ पर अपनी पाइपिंग के बराबर बराबर सिलाई लगाकर इसको कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों ये हमारे पैटर्न पे लेस लग गई है। इसके बाद दोस्तों हम अपने नेक को बनाएंगे। तो नेक को बनाने के लिए हम अपनी लेंगे कुर्ती, और कुर्ती का जो ये देख रहे हैं आप हमारा ऊपर की तरफ रखा है उल्टा भाग, इस उल्टे भाग के ऊपर हम यहाँ पर इस तरीके से इसको सेट करेंगे। और सेट करने के बाद में पहले बीच सेंटर में एक कच्ची सिलाई लगाएंगे और उसके बाद अपनी शेप पर सिलाई लगाएंगे। और इसके बाद दोस्तों हम जो है एक्स्ट्रा मार्जिन अंदर का काट देंगे, थोड़ा मार्जिन छोड़ते हुए। और ये जो आप गोलाई देख रहे हैं इनके कोने बने हुए हैं, इन कोनों पर आपको इस तरीके से छोटे छोटे कट लगाने होंगे और ध्यान रखना है सिलाई ना कटे आपकी। और इसके बाद दोस्तों आपने जो सेंटर में ये कच्ची सिलाई लगाई है इसको खोल देना होगा और खोलने के बाद अपने नेक को बाहर की तरफ पलट देना होगा।
और कच्ची सिलाई निकालने के बाद में दोस्तों जो हमारे ये कंगूरे हैं इनको हम धीरे धीरे ऐसे करके निकालेंगे। और निकालने के बाद में दोस्तों हम इस पर फिनिशिंग के साथ प्रेस कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने अपने नेक पर प्रेस लगा ली है और प्रेस लगाने के बाद में हमारे नेक का जो लुक है बहुत ही खूबसूरत आ गया है। और इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए ये जो पैटर्न आपका पूरा भी हटा हुआ है, इस पैटर्न को यहाँ पर सेट करना है। तो सेट करने के लिए पहले तो आपको ये जो पिन देख रहे हैं, पिन को इस तरीके से बीच सेंटर में लगा लेना होगा, जिससे कि आपका पैटर्न इधर उधर हिले ना। ये हमने यहाँ पर पिन लगा ली है और एक पिन यहाँ और एक पिन यहाँ लगा लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, देखिए अपनी ये जो लेस देख रहे हैं आप, इस लेस को अंदर की तरफ को फोल्ड करते हुए किनारे की सिलाई लगाते हुए पूरे पैटर्न को ठीक तरीके से अटैच कर देंगे। तो देखिए दोस्तों सिलाई लगाने के बाद में हमारे जो पैटर्न का लुक है बहुत ही खूबसूरत आ गया है। साथ ही दोस्तों हमने यहाँ पर कुछ बटन भी लगा दिए हैं, जिनकी वजह से हमारे पूरे नेक का लुक देखिए बहुत ही खूबसूरत आ गया है। और इसी के साथ दोस्तों हमारा आज का ये डिज़ाइन हुआ पूरा। आपको हमारा आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा ये आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और घंटी के आइकन को क्लिक ज़रूर कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। दोस्तों अगर किसी कारण नोटिफिकेशन नहीं मिल पाती है तो आप हमें हमारी Website पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका नाम है www.roopfashionpoint.com, जहां पर आपको हमारे सारे डिज़ाइंस एक साथ देखने को मिलेंगे और कुछ अलग तरह के डिज़ाइंस भी आपको देखने को मिलेंगे। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ खास लेकर आपके लिए। तब तक के लिए thank you for watching.